Hello everyone, आप सभी का Ankushacademy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं हैं। इस नवरात्रि के अवसर पर आप सभी की जो भी सपना है वो माता रानी की कृपा से पूरी हो। तो हम लोग आज का जो क्लास है वो कंप्यूटर का क्लास है। आज ये कंप्यूटर का प्रैक्टिस SET06 है, इसमें क्वेश्चन जानेंगे। इसमें वो क्वेश्चन है जो सारे एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और वही सब क्वेश्चन बार-बार हर एग्ज़ाम में रिपीट होते रहता है। और इससे पहले जितने भी कंप्यूटर का क्लास हो चुका है, जो लोग नहीं देखे हैं आप मेरे चैनल पे जाइए और प्लेलिस्ट में उसको देख के देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन, डैश एक प्रोग्राम है जिससे कंप्यूटर का उपयोग करना आसान हो जाता है। तो कौन सा एक प्रोग्राम है जिससे कंप्यूटर का उपयोग करना आसान हो जाता है? तो वो कौन सा है? यूटिलिटी। क्या है? यूटिलिटी। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? क्वेश्चन नंबर टू, प्रोग्राम में त्रुटि से गलत या अनुपयुक्त परिणाम उत्पन्न होते हैं उसे डैश कहते हैं। तो प्रोग्राम में त्रुटि या गलत या अनुपयुक्त परिणाम जो उत्पन्न होता है उसको क्या कहा जाता है? बग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बग। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर थ्री, कंप्यूटर का प्रत्येक कंपोनेंट या तो डैश होता है। तो कंप्यूटर का जो प्रत्येक कंपोनेंट होता है वो क्या होता है? हार्डवेयर होता है या फिर सॉफ्टवेयर होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर फोर, सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डाटा को डैश में बदलना है। तो सॉफ्टवेयर का जो प्राथमिक उद्देश्य होता है वो क्या होता है? जो भी डाटा होता है उसको सूचना में बदलना है। किसमें? सूचना में। तो इसका जो आंसर होगा वो B. Question number five, dash software code में त्रुटियां ढूंढने की एक प्रक्रिया है। तो किसमें सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की एक प्रक्रिया है? तो क्या होगा? डिबगिंग। जो आंसर होगा वो D. Question number six, question number six, computer इस क्रम में प्रोग्राम को निष्पादित करता है। तो किस क्रम में प्रोग्राम, किसी भी प्रोग्राम को निष्पादित करता है वो आपको बताना है। तो फेच, डिकोड और एग्जीक्यूट। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन सेवन, कंप्यूटर को डैश बताता है कि इसके कंपोनेंट्स का प्रयोग कैसे किया जाए। तो कैसे किया जाता है? यूटिलिटी से। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? A. Question number eight, user application software hardware को कनेक्ट करते हुए इंटरफेस के रूप में फंक्शन करते हुए किस प्रकार का सॉफ्टवेयर कंप्यूटर्स प्रोसेस में मैनेज करता है? तो वो किस तरह मैनेज करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू उसको मैनेज करता है। तो इसका जो आंसर होगा वो डी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, ज्ञात सॉफ्टवेयर बग के लिए रिपेयर जो सामान्यतः इंटरनेट पर बिना चार्ज उपलब्ध होता है उसे डैश कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? पेज कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर टेन, बैकअप क्या होता है? तो बैकअप क्या होता है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन बी है जो मूल स्रोत से किसी भिन्न डेस्टिनेशन पर कॉपी कर डाटा का संरक्षण करना, वो क्या कहलाता है? बैकअप। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर एलेवन, कौन सा प्रोग्राम कंप्यूटर के विभिन्न भागों का नियंत्रण करता है और प्रयोक्ता को कंप्यूटर के साथ इंटरैक्ट करने देता है? तो वो कौन सा प्रोग्राम है? तो वो कौन सा है? ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो प्रोग्राम का एक सेट होता है जो कंप्यूटर के संसाधन को प्रतिबंधित करने के लिए डिजाइन किया गया है। और इसमें जो कंप्यूटर को शुरू करना, जो शुरू करना मतलब स्टार्ट करना, प्रोग्राम को मैसेज करना, मेमोरी को मैनेज करना और इनपुट आउटपुट डिवाइस के बीच जो भी कार्य होता है वो सामान्य किसके द्वारा होता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रोग्रामों का समूह जो आपकी कंप्यूटर सिस्टम के चलने को कंट्रोल करता है और सूचना प्रोसेस करता है उसे डैश कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? Operating system. ये भी बताएं कि ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा ही प्रोग्रामों का जो समूह है उसको कंप्यूटर सिस्टम चलने को कंट्रोल करता है, सूचना प्रोसेस करता है, तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अनुदेशों का सेट जो कंप्यूटर को क्या करना है यह बताता है उसे डैश कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? प्रोग्राम कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number fourteen, operating system द्वारा सीधे हैंडल नहीं किए जाने वाले अधिकांश कार्य निम्नलिखित में से कौन सा हैंडल कर सकता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पूछा गया है कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा सीधे हैंडल नहीं हो नहीं होता है वो वो अधिकांश कार्य किसके द्वारा हैंडल होता है? तो यूटिलिटीज। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कंप्यूटर की भौतिक बनावट छूकर महसूस करने योग्य भाग कहलाती है। तो वो क्या भाग कहलाती है? हार्डवेयर। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या है? ए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, डाटा का सुनियोजित रिकॉर्ड रखने के लिए सामान्यतः इनमें से किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? तो किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? डाटाबेस सॉफ्टवेयर का। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मूल स्रोत से किसी भिन्न डेस्टिनेशन पर कॉपी कर डाटा का संरक्षण करना क्या कहलाता है? तो डाटा का संरक्षण करना क्या कहलाता है वो आपको बताना है। तो बैकअप कहलाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 18, एम एस डॉस आधारित पर्सनल कंप्यूटरों पर निम्न में से कौन सा पैकेज डाटाबेस के रूप में अधिक पाया गया है? तो किसमें पाया गया है? तो डोबेस थ्री में पाया गया है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर 19, डॉस का पूरा नाम क्या है? तो ये डॉस जो है डी ओ एस, उसका पूरा फुल फॉर्म क्या होता है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर 20, कंप्यूटर पर काम करने के लिए मुख्यतः किसकी जरूरत पड़ती है? तो कम, किसी भी कंप्यूटर में काम करने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? तो ऑप्शन के अनुसार क्या होगा? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। हम अगर किसी कंप्यूटर में काम करेंगे तो उसके लिए हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 21, विषम शब्द को चुनिए, इसमें कौन सा विषम है, सबसे अलग है, वो आपको बताना है। ये जो ऑप्शन डी है एक्सेस, ये विषम है, तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 22, कंप्यूटरों के सौंदर्य में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ है? तो कंप्यूटर के सौंदर्य में जो सॉफ्टवेयर है उसका अर्थ क्या है? तो ऑप्शन के अनुसार क्या होगा? कंप्यूटर प्रोग्राम। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 23, यूनिक्स का विकास कब हुआ? तो यूनिक्स का कब विकास हुआ? 1969 में। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number, question number 24, Unix की मुख्य भाषा। तो यूनिक की, यूनिक्स की जो मुख्य भाषा है वो क्या है? तो असेंबली। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर 25, किसी फर्म के सभी ट्रांजैक्शनों की एक ही बार में ग्रुपिंग और प्रोसेसिंग करने को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? रियल टाइम सिस्टम कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 26, कंप्यूटर में काम करने के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? तो कंप्यूटर में काम करने के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन के अनुसार अगर देखिएगा तो एप्लीकेशन का प्रयोग किया जाता है, एप्लीकेशन। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर 27, कौन सा सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के हार्डवेयर को नियंत्रित करता है? तो कौन सा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर के हार्डवेयर को नियंत्रित करता है? तो सिस्टम करता है। तो इसका जो आंसर होगा वो B. Question number 28, compiler computer की किस प्रकार की भाषा है?
ये जो कंपाइलर है वो कंप्यूटर की किस प्रकार की भाषा है वो आपको बताना। तो ये जो कंपाइलर है वो एक प्रोग्राम है जो उच्च स्तरीय भाषा में लिखे गए प्रोग्राम या स्रोत को स्रोत को कोड के मशीनी भाषा में प्रोग्राम के रूप में रूपांतरित करती है। तो किस प्रकार की भाषा को? उच्च स्तरीय भाषा। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, उच्च स्तरीय भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को कंप्यूटर अपनी समझ के लिए निम्न स्तरीय भाषा में किसकी मदद ले सकता है? उच्च स्तरीय भाषा में लिखे गए कुछ प्रोग्राम है जो कंप्यूटर अपनी समझ के लिए निम्न स्तरीय भाषा में किसकी मदद ले सकता है? तो इंटरप्रेटर का। ये जो इंटरप्रेटर है ये उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में दिए गए जो निर्देश होता है उसको निम्न स्तरीय निम्न स्तरीय मशीनी भाषा में ट्रांसलेट करता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, कंप्यूटर में सिस्टम सॉफ्टवेयर का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? तो सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका जो आंसर होगा वो C. Question number thirty one, computer में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर में जो उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाला जो प्रोग्राम है उसको क्या कहा जाता है? Software package. तो इसका जो आंसर होगा वो B. Question number thirty two, turnkey system क्या है? तो टर्नकी सिस्टम जो है वो क्या है? हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर की पूर्णता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? A. Question number thirty three, Unix के निर्माता, तो यूनिक्स के निर्माता कौन है? के थॉम्सन। के है? के थॉम्सन। जो आंसर होगा वो क्या होगा? B. Question number thirty four, Unix की विशेषताएं क्या है? तो ये जो यूनिक्स है उसकी विशेषताएं क्या है? एक साथ अनेक काम ये भी है, एक साथ अनेक लोग काम कर सकते हैं ये भी है, काफ़ी सुरक्षित है ये भी है, कर्नल डाटा का प्रबंध करता है, ये सब यूनिक्स की विशेषताएं हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, संकेतों का संग्रह जो कि कंप्यूटर को बताता है कि किसी विशेष काम को कैसे किया जाएगा क्या कहलाता है? तो वो क्या कहलाता है? प्रोग्राम। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्न में से कौन उपभोक्ता एवं हार्डवेयर के बीच एक मध्यस्थ एजेंट की तरह काम करता है? तो वो कौन सा करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी।
Question number thirty seven, computer की असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में बदलने का काम कौन करता है? तो वो कौन करता है? असेंबलर करता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? A. Question number thirty eight, hardware और सॉफ्टवेयर के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? इंटरफेस कहा जाता है। इंटरफेस के द्वारा ही हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को इंटरफेस कहा जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, किसी प्रोग्राम की मशीनी भाषा में किया गया अनुवाद क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? Object program. तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए मूल प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? तो मूल प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? स्रोत प्रोग्राम। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, कैट शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है? ये जो कैट शब्द है वो कंप्यूटर में किससे है? तो डिजाइन से। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, किस ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोगकर्ता एक साथ कई कंप्यूटर ऑपरेट कर सकते हैं? तो किस ऑपरेटिंग सिस्टम में? तो टाइम शेयरिंग में। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर पेज मेकर किस ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंध रखता है? तो वो किससे रखता है? विंडोज से। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर, डाटाबेस में बैकअप का क्या उपयोग होता है? तो उसका क्या उपयोग होता है बैकअप का? तो खोए हुए डाटा जो होता है उसको वापस करने हेतु। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number forty five, D O S का उपयोग क्या है? तो इसका जो डॉश है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका उपयोग क्या होता है? तो इनपुट तथा आउटपुट कार्यों को नियंत्रित करना ये सही है। यूजर तथा कंप्यूटर के बीच संबंध स्थापित करना ये दोनों है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? C. Question question number forty six, एक सॉफ्टवेयर जो एच एल एल प्रोग्राम को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है उसे कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? कंपाइलर। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम, नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित सामग्री को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? सॉफ्टवेयर कहा जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो A. Question number forty eight, Oracle है। तो ओरेकल क्या है? डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 49, कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन के अनुसार क्या होगा? पेज मेकर, वर्ड स्टार और एम एस वर्ड। ये तीनों जो शब्द है वो सॉफ्टवेयर में प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number 50, Tally software का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? ये जो टेली है सॉफ्टवेयर, उसका प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? तो अकाउंटिंग के लिए किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number 51, assembler का कार्य क्या है? तो असेंबलर का क्या कार्य है? असेंबली भाषा की यंत्र भाषा में परिवर्तित करना। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? C. Question number 52, C A D का तात्पर्य है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होगा? Computer aided design. तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? B. Question number 53, user यह कैसे निर्धारित कर सकता है कि कंप्यूटर पर कौन सा प्रोग्राम उपलब्ध है? तो कोई भी यूजर है वो कैसे जान पाएगा कि कंप्यूटर पर कौन सा प्रोग्राम उपलब्ध है? तो बूटिंग प्रोसेस के दौरान इंस्टॉल प्रोग्राम देखकर वो पता कर सकता है। तो इसका जो आंसर है वो B. Question number 54, resume बनाने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? तो किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? एम एस वर्ड और पेज मेकर। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? C. Question number 55, hardware में शामिल है। तो हार्डवेयर में क्या-क्या शामिल है वो आपको बताना है। तो इंस्ट्रक्शन के सेट, तो इसका जो आंसर होगा वो C. Question number 56, computer प्रोग्रामों को लिखने वाले और उनका परीक्षण करने वाले व्यक्तियों को क्या कहते हैं? जो कंप्यूटर प्रोग्राम को लिखने वाले और उनका परीक्षण करने वाले व्यक्ति होते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो प्रोग्रामर कहा जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो A. Question number 57, M S Word dash का उदाहरण है। तो एम एस वर्ड जो है वो किसका उदाहरण है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। तो इसका जो आंसर होगा वो बी।
Question number 58, computer के कंपोनेंट ठीक से ऑपरेट हो रहे हैं और कनेक्ट हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए कौन सा प्रोसेस चेक करता है? तो वो कौन सा प्रोसेस चेक करता है? तो बूटिंग। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 59, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें कौन सा कथन सत्य है वो आपको बताना है। तो option A, virtual memory hard drive पर स्पेस है जहां ऑपरेटिंग सिस्टम मेमोरी बाउंड होने पर डाटा स्टोर करना आरंभ करती है, ये ऑप्शन ही सही है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर 60, जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं तब बूट रूटीन यह टेस्ट करता है। तो बूट रूटीन क्या टेस्ट करता है? Power on self test. तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number 61, computer को बनाने वाले फिजिकल कंपोनेंट को डैश कहते हैं। तो क्या कहा जाता है? हार्डवेयर कहा जाता है। Question number 62, multiple process द्वारा दो या अधिक प्रोग्रामों का साथ साथ प्रोसेसिंग निम्नलिखित है। तो वो क्या है? मल्टी प्रोसेसिंग। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 63, किसी प्रोग्राम के मानव द्वारा पठनीय वर्सन को डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं? प्रोग्राम कोड कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन करता है। क्वेश्चन नंबर 64, डैश एक बार में एक स्टेटमेंट को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है। तो वो कौन करता है वो आपको बताना है। तो इंटरप्रेटर जो है वो एक बार में स्टेटमेंट को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 65, शब्द डैश किसी उपकरण को यह डेजिग्नेट करता है कि जिसे कंप्यूटर से उसकी फंक्शनलिटी बढ़ाने के लिए जोड़ा जा सकता है। तो वो कौन सा है? पेरिफेरल डिवाइस। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 66, अधिक कंप्यूटर में प्रिंटर या स्कैनर जैसी नई डिवाइस एचेट की जाती है तो डिवाइस का प्रयोग किए जाने से पहले इसका डैश इंस्टॉल किया जाना चाहिए। तो उससे पहले किसका इंस्टॉल किया जाना चाहिए? तो ड्राइवर का। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 67, कंपाइलिंग से डैश क्रिएट होता है या होती है। तो कंपाइलिंग से क्या होता है? एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम क्रिएट होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो C. Question number 68, computer interaction लिखने के प्रोसेस को डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं?
कोडिंग कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number sixty nine, सामान्य शब्द पेरिफेरल इक्विपमेंट का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो ये जो पेरिफेरल इक्विपमेंट है इसका प्रयोग क्यों किया जाता है? तो कंप्यूटर सिस्टम के साथ एचएट की गई कोई भी डिवाइस के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो A. Question number seventy, hardware में क्या शामिल है? तो हार्डवेयर में क्या शामिल रहता है वो आपको बताना है। तो कंप्यूटर और उससे जुड़ी हुई सारी डिवाइस जो डाटा को इनपुट और आउटपुट के लिए प्रयुक्त होती है वो सारी चीज़ें हार्डवेयर में शामिल होती है। तो इसका जो आंसर होगा वो C. Question number seventy one, dash वह प्रोग्राम है जो कंप्यूटर को प्रयोग करने में आसान बना देता है। तो कौन सा प्रोग्राम है जो कंप्यूटर को प्रयोग करने में आसान बना देता है? तो यूटिलिटी। तो इसका जो आंसर होगा वो B. Question number seventy two, device driver क्या है? तो ये जो डिवाइस ड्राइवर है वो क्या है? तो छोटे विशेष उद्देश्य वाले जो प्रोग्राम होते हैं वो डिवाइस ड्राइवर होते। तो इसका जो आंसर होगा वो C. Question number seventy three, computer boot नहीं कर सकता है यदि उसमें डैश नहीं होगा। तो कंप्यूटर बूट नहीं कर सकता यदि उसमें क्या नहीं होगा? तो ऑपरेटिंग प्रणाली अगर नहीं होगा तो कंप्यूटर बूट नहीं कर सकता। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, नीचे सूचीबद्ध चार शब्दों में से कौन सा उनसे संबंध नहीं है? तो उसमें से कौन सा संबंध नहीं है वो आपको बताना है। एप्लीकेशन, प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर ये सब है। ये जो पेरिफेरल है वो संबंध नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? B. Question number seventy five, operating प्रणाली और कंप्यूटर में प्रोसेस इनके मिश्रण को डैश कंप्यूटर्स के रूप में संदर्भित किया जाता है। तो वो कैसे किया जाता है? तो प्लेटफॉर्म से। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number seventy six, freeware के दो उदाहरण क्या है? तो फ्रीवेयर के जो दो उदाहरण हैं वो कौन सा है? इंस्टेंट मैसेजिंग और गूगल टूलबार। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number seventy seven, vendor सृजित क्रिएट प्रोग्राम में संसाधनों को डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? पेचेस कहा जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, प्रत्येक कंप्यूटर में डैश है और कई में डैश भी होता है। तो क्या होता है?
तो प्रत्येक कंप्यूटर में ऑपरेटिंग प्रणाली है और कई में एप्लीकेशन प्रोग्राम भी होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ई। क्वेश्चन नंबर 79, निम्न में से कौन से प्रकार का कंप्यूटर सॉफ्टवेयर जिसे खरीदा नहीं जा सकता? तो कौन सा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है जिसे खरीदा नहीं जा सकता है? The self ये खरीदा जा, टेलर मेड ये भी, कस्टम विकसित ये भी, ऑफ the shelf ये भी। इसमें जितने भी सारे ऑप्शन है ये सब खरीदने वाला सारा सॉफ्टवेयर है। तो इसका जो आंसर होगा वो E. Question number 80, computer software की परिभाषा ऐसी हो सकती है। तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की जो परिभाषा होती है वो क्या होती है? ऐसे अनुदेश जो कंप्यूटर को बताते हैं कि क्या करना है। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 81, पहले से चल रहे कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना डैश कहलाता है। तो पहले से जो कंप्यूटर ऑन है और वो रीस्टार्ट करना वो क्या कहलाता है? तो रिबूटिंग कहलाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 82, कंप्यूटर उपकरण को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर उपकरण को क्या कहते हैं? हार्डवेयर कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 83, उस हार्डवेयर के लिए प्रयुक्त सामान्य शब्द कौन सा है जो जरूरी नहीं है कि कंप्यूटर के मूल्य कार्य के लिए हो बल्कि बाहर से जुड़ा हो? तो वो क्या कहलाता है? पेरिफेरल कहलाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ई। क्वेश्चन नंबर 84, सिस्टम के डैश में प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शन होते हैं। तो वो किसमें होते हैं? सॉफ्टवेयर में। तो इसका जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 85, कंप्यूटर के प्रत्येक प्रोग्राम, डाटा और सिस्टम फाइल की प्रति डैश बैकअप में होती है। तो क्या होती है? फुल होती है। ऑप्शन के अनुसार क्या प्रति फुल बैकअप होती है। तो इसका जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 86, आपके कंप्यूटर का प्रत्येक घटक या तो डैश। तो आपके कंप्यूटर का जो प्रत्येक घटक होगा वो क्या होगा? तो क्या होगा? वो जो कंप्यूटर का घटक होगा या तो सॉफ्टवेयर होगा या तो फिर हार्डवेयर। तो इसका जो आंसर होगा वो C. Question number 87, computer control करने संबंधी इंस्ट्रक्शन या प्रोग्रामों को डैश कहते हैं। तो क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर कहते हैं। सॉफ्टवेयर के द्वारा ही कंप्यूटर कंट्रोल करने की जो संबंधी इंस्ट्रक्शन या प्रोग्राम होता है वो सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो A. Question number eight, question number 88, dash एक समय में एक कथन को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है। तो किससे होता है? इंटरप्रेटर से। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 89 असेंबलर के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है? तो इसमें कौन सा सत्य नहीं है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन सी जो है यह प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में शामिल होता है, ये गलत है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर का एक उदाहरण नहीं है? तो इसमें हार्डवेयर का कौन सा उदाहरण नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number 91, storage की थोड़ी सी जगह में बहुत सी फाइलों को स्टोर करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जा सकता है? तो किसका प्रयोग किया जा सकता है? फाइल कंप्रेशन का। तो इसका जो आंसर होगा वो ई। क्वेश्चन नंबर 92, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर है सॉफ्टवेयर नहीं? तो इसमें कौन सा हार्डवेयर है और सॉफ्टवेयर नहीं है? तो कंट्रोल जो यूनिट है वो हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो ई। क्वेश्चन नंबर 93, निम्न में से कौन सा कंपाइलर के बारे में सत्य नहीं है? तो कंपाइलर के बारे में कौन सा सत्य नहीं है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन ए उच्च स्तरीय भाषा के इंस्ट्रक्शन का मशीनी भाषा में अनुवाद करता है, ये सही है। सारे सोर्स प्रोग्राम को मशीन की भाषा में प्रोग्राम में अनुवाद करता है, ये भी सही है। ऑप्शन सी यह प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन में शामिल होता है, ये भी सही है। यह अनुवाद का प्रोग्राम है, ये गलत है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number 94, printer और मॉनिटर जैसे पेरिफेरल उपकरणों को डैश माना जाता है। तो प्रिंटर और मॉनिटर को क्या माना जाता है? तो हार्डवेयर माना जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 95, यह कंप्यूटर सिस्टम का वह भाग है जिसे कोई छू नहीं सकता है, तो वो कौन सा है? देखा जाए तो जो सॉफ्टवेयर है वो कंप्यूटर सिस्टम का एक भाग होता है जिसको हम लोग छू नहीं सकते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ई। ये जो कंप्यूटर का प्रैक्टिस सेट था ये सिक्स है। इसमें जितने भी क्वेश्चन है आप देख सकते हैं कि किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और यही सब क्वेश्चन है जो बार बार हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो I hope आप लोग को इस ये अच्छा लगा हो और आप लोग इसको अच्छे से देखिए। अभी तो नवरात्रि चल रहा है तो हो सकता है किसी दिन वीडियो आए किसी दिन नहीं वीडियो आए, क्योंकि अभी इसमें रेगुलर नहीं रह सकती हूँ क्योंकि बहुत काम हो जाता है। तो आप लोग जो भी मेरे चैनल पे हैं आप लोग बने रहिए, आप लोग को रेगुलर वीडियो मिलेगा। बस आप लोग को जो दे रही हूँ आप लोग उसको अच्छे से देखिए और थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thank you.